हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Instant dahi bhalle और ये 15 मिनट में बन के तैयार हो जाते हैं। इन दही भल्लों को मैंने बिना दाल के बनाया है और ना ही मैंने इसको fry किया है और ये एकदम जल्दी से बन के तैयार हो जाते हैं और स्वाद में बिल्कुल ये एकदम दाल के जो भल्ले होते हैं बिल्कुल वैसे ही इनका स्वाद है और घर के सामान से ही बन के ये तैयार हो जाएंगे। तो चलो शुरू करते हैं आज का वीडियो और बनाते हैं अपने dahi bhalle। Dahi bhalle बनाने के लिए हमें चाहिए, यहाँ मैंने एक कप सूजी ली है। सूजी बारीक होनी चाहिए, मोटी से ये रेसिपी ज़्यादा अच्छी नहीं बनेगी, तो हमें बारीक सूजी लेनी है। अब इसमें हम दो बड़े चम्मच दही डाल देंगे। दही से ये अच्छे सॉफ्ट बनेंगे और फूल भी जाएंगे। दही को सूजी में अच्छे से हमें मिक्स करना है। इन दोनों को मिक्स करने के बाद हम इसमें पानी डालेंगे। एक कप हमने जैसे सूजी ली है तो हम एक कप ही इसमें पानी डालेंगे, इससे ज़्यादा पानी नहीं डालना है। अब इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको हम पाँच मिनट के लिए ढक के रख देंगे ताकि जो हमारी सूजी है वो अच्छे से फूल जाए। अब सूजी को हमने पाँच मिनट के ढक के रख दिया है। अब हम अपनी दही तैयार कर लेते हैं। अब एक बड़े बर्तन में हम दही डालेंगे और उसको हम अच्छे से भिलो लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे और ये एकदम स्मूथ दही बनके तैयार हो जाए। और देखिए इस तरह से हमें इसको तीन चार मिनट तक ऐसे ही घुमाना है और ये देखिए हमारी दही एकदम स्मूथ हो गई है। इतनी ही गाढ़ी हमें चाहिए, ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं होनी चाहिए और ज़्यादा पतली भी नहीं होनी चाहिए। अब इसमें हम आधी चम्मच काला नमक डाल देंगे। काले नमक से इसमें जो टेस्ट है वो ज़्यादा अच्छा आएगा। काला नमक नहीं है तो आप घर में जो सफ़ेद नमक यूज़ करते हैं वो भी डाल सकते हैं। और देखिए हमारे जो सूजी को भीगे हुए पाँच मिनट हो गए हैं। अब थोड़ा सा हम इसको फेंट लेंगे ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड कर देंगे। अब इसमें हम आधी चम्मच काला नमक लेंगे, चुटकी भर इसमें हींग डालेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। जब ये दोनों अच्छे से मिक्स हो जाएं उसके बाद बिल्कुल लास्ट में हम बेकिंग पाउडर डालेंगे। अगर आपके पास बेकिंग पाउडर नहीं है तो आप इनो भी डाल सकते हैं। इनो का आधा पैकेट आप इसमें डाल सकते हैं। आप इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद हम तीन छोटी कटोरी लेंगे। आपके घर में जो भी कटोरी है, स्टील की, कांच की, कोई भी आप ले सकते हैं। अब इसमें हम ऑयल से इसको ग्रीस करेंगे ताकि जो हम रेसिपी बना रहे हैं वो इसमें चिपके ना और आसानी से ही निकल जाए। ऐसे ही हम सारी कटोरियों को ग्रीस कर लेंगे। अब कटोरियों को हमने अच्छे से ग्रीस कर लिया है। अब इसमें हम जो हमने सूजी का पेस्ट बनाया था वो डालेंगे। इसमें हमें ज़्यादा पेस्ट नहीं डालना है, सिर्फ दो करछी ही डालना है, क्योंकि बाद में जो ये हमारी रेसिपी फूलेगी, इसलिए कटोरियों को हमें ज़्यादा भरना नहीं है, इसे थोड़ा ही पेस्ट इसमें डालना है।
और ये देखिए तीनों कटोरी में हमने पेस्ट डाल दिया है। यहाँ मैंने थोड़े से काजू बादाम लिए हैं, उनको क्रश कर लिया है और हम इस पेस्ट के बीच में डाल देंगे और दो तीन इसमें किशमिश डाल देंगे और इस तरह से हम तीनों कटोरियों में ये ड्राई फ्रूट डाल देंगे। अगर आपके पास ड्राई फ्रूट नहीं है तो आप ऐसे ही इसको बना सकते हैं। अब तीनों कटोरी में हमने ड्राई फ्रूट लगा दिए हैं और ये हमारी तीनों कटोरी एकदम तैयार है। ड्राई फ्रूट को हल्का हल्का हम दबा देंगे ताकि ये निकले ना। अब एक कढ़ाई लेंगे, उसमें थोड़ा पानी डालेंगे। अब एक स्टैंड लेंगे, वो उसके बीच में हम रख देंगे, पानी को बॉयल होने देंगे। अब जो तीनों कटोरी में हमने पेस्ट डाला है वो हम इस स्टैंड के ऊपर रख देंगे। स्टैंड के ऊपर रखने के बाद इसको अच्छे से हम सेट कर देंगे ताकि ये गिरे ना। और ये देखिए इस तरह से हमने ये तीनों कटोरियाँ स्टैंड के ऊपर रख दी हैं। अब इनको हम 10 मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर ढक के रख देंगे। इतने हम अपनी hari chutney बना लेते हैं। एक कटोरी धनिया लेंगे, उसको अच्छे से धो लेंगे और आधी कटोरी हम पुदीना लेंगे, उस, उसको भी अच्छे से धो के हम मिक्सी जार में डाल देंगे। दो हम हरी मिर्ची लेंगे, सात आठ हम लहसुन की कलियाँ लेंगे। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो उसको ना डालें। अब इसमें हम थोड़ा सा अदरक डाल देंगे। अदरक डालने के बाद हम इसमें आधी चम्मच जीरा डाल देंगे। आधी चम्मच इसमें हम काला नमक ऐड कर देंगे। थोड़ी सी हम ड्राई रोस्ट की हुई हमने मूंगफली डाल दी है। मूंगफली नहीं है तो आप इसमें चने की दाल भी डाल सकते हैं, उसको भी अब ड्राई रोस्ट करना होगा। अब इसमें हम आधी कटोरी पानी डाल देंगे। अब इसको हम पीस लेंगे और ये देखिए हमारी hari chutney बनके एकदम तैयार है। और देखिए दस मिनट हो चुके हैं। अब हम कढ़ाई का ढक्कन हटाएंगे और ये देखिए हमारी ये जो रेसिपी है अच्छे से फूल गई है। अब इसको हम ज़रा चेक कर लेंगे कि अंदर से कच्ची तो नहीं है। और ये देखिए ये एकदम पक चुकी है। अब फ्लेम को हम बंद कर देंगे, कटोरियों को हम बाहर निकाल लेंगे, उनको ठंडा होने देंगे। अब ये अच्छे से ठंडी हो गई है। अब इसको हम बाहर निकालेंगे। ये देखिए चाकू की हेल्प से इसको इस तरह से चारों तरफ से इसके किनारे छुड़ाएंगे और फिर ये आसानी से बाहर निकल आएगी। और ये देखिए बाहर निकल आई है और ये देखिए कितनी सॉफ्ट बनी है और ये अच्छे से फूल भी गई है। और ये हमारे अब सूजी के भल्ले बन के एकदम तैयार है। अब इनको हम सर्व कर लेंगे।
और इन भल्लों को बनने में सिर्फ 15 मिनट लगे हैं। अब जब भी आपका भल्ले बनाने का मन हो तो आप Instant bhalle बना सकते हैं और इनका स्वाद बिल्कुल जो दाल के भल्ले होते हैं बिल्कुल वैसा ही आएगा। तो आप भी घर में एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिए। इन भल्लों को बनाने में ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती और ये 15 मिनट में बन के एकदम तैयार हो जाते हैं।
तो आप एक बार बनाइए ज़रूर और अपने परिवार को खिलाइए। अब भल्ले के ऊपर हमने अच्छे से दही डाल दिया है। अब इसके ऊपर हम हरी वाली चटनी डालेंगे।
hari chutney डालने के बाद हम इसमें इमली की खट्टी मीठी चटनी डालेंगे। इमली की खट्टी मीठी लाल वाली चटनी की वीडियो मैं पहले बना चुकी हूँ, तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। ये चटनी मैंने हलवाई स्टाइल बनाई है, जैसे बाज़ार में मिलती है बिल्कुल वैसे ही बनाई है, तो आप वहाँ से आप देख कर बना सकते हैं। और ये देखिए हमने इसके ऊपर लाल वाली चटनी डाल दी है। अब इसमें हम भुना हुआ जीरा डाल देंगे। भुना हुआ जीरा को हमने पीस लिया है, फिर इसको हमने ऊपर से डाल दिया है। अब इसमें हम कश्मीरी लाल मिर्च थोड़ी सी डाल देंगे। उसके बाद हम चाट मसाला डाल देंगे। चाट मसाले का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, तो ये ज़रूर डालिएगा। आप चाहे तो इसके अंदर सेव की नमकीन डाल सकते हैं और अनार के दाने भी डाल सकते हैं। और ये देखिए हमारे भल्ले बन के एकदम तैयार हैं। और ये देखिए ये कितने सॉफ्ट बने हैं, तो आप भी घर में एक बार ज़रूर बनाइए। Instant dahi bhalle ki recipe अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.